मेरे हाथ में क्या है, हेमिस्फेयर, और ये क्या है, एक हॉलो सिलेंडर, ठीक है। तो मैंने ये हेमिस्फेयर लिया और इसके ऊपर ये हॉलो सिलेंडर रख दिया। Welcome in AK Study 1024, मैं हूं अरुण कुमार यादव और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 10th एक्सरसाइज 13.1 के क्वेश्चन नंबर 2 का सॉल्यूशन। और इससे पहले मैंने जितनी वीडियो अपलोड की हैं उन सभी का लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप उनको देख सकते हो। और अगर आप साइंस की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको विजिट करना है science AK Study 1024 पे। तो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। देखो जो ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, इसमें हमसे बोला गया है a vessel is in the form of a hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. मतलब कि एक वेसल है, एक बर्तन है जिसमें नीचे एक होलो हेमिस्फीयर लगा है और उसके ऊपर एक होलो सिलेंडर माउंट किया गया, रखा हुआ है। इसके बाद बोला गया है the diameter of the hemisphere is 14 centimetre, जो डायमीटर है हेमिस्फीयर का वो 14 सेंटीमीटर है, and the total height of the vessel is 13 centimetre, और जो टोटल हाइट है बर्तन की वो है 13 सेंटीमीटर। हमसे बोला गया find the inner surface area of the vessel, मतलब हमें इनर Surface Area बताना है वेसल का। तो यहाँ पर देखो ये वो फिगर है जो आपको यहाँ पे बनानी है, ठीक है। सबसे पहले क्या बोला गया क्वेश्चन में कि भाई एक होलो हेमिस्फीयर है, उसके ऊपर माउंट किया गया है एक सिलेंडर को। तो मैंने यहाँ पे एक होलो हेमिस्फीयर बनाया, उसके ऊपर सिलेंडर रख दिया। तो जो ये डिजाइन बन रहा है कुछ इस डिजाइन का ये बर्तन है। इस बर्तन की पूरी लंबाई या पूरी हाइट जो है वो बताई गई है 13 सेंटीमीटर, और जो हेमिस्फीयर है इसका डायमीटर बताया गया है 14 सेंटीमीटर। हमें इस बर्तन का इनर Surface Area निकालना है। तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं इसको एक बार आपको समझा देता हूँ कि ये किस तरह का बर्तन बना हुआ है। आपको क्या करना है, देखो ये मेरे हाथ में क्या है, हेमिस्फीयर, और ये क्या है, एक होलो सिलेंडर, ठीक है। तो मैंने ये हेमिस्फीयर लिया और इसके ऊपर ये होलो सिलेंडर रख दिया, ठीक है। तो मतलब ये कुछ इस डिजाइन का बनेगा। इसको आप सामने से देखोगे, ठीक है, तो आपको ये अंदर जो जगह नजर आ रही है, इसमें जो एरिया आप टच कर पा रहे हो, ये सारा एरिया आपको इंटरनल वाला निकालना है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहली बात, जो रेडियस है हेमिस्फीयर की वो बराबर होगी रेडियस ऑफ सिलेंडर, ठीक है। दोनों सेम साइज के हैं, एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं, तो रेडियस दोनों की बराबर होगी। और रेडियस हमें बताई गई है, डायरेक्ट नहीं बताई गई, लेकिन अगर डायमीटर आपको पता है तो डायमीटर का हाफ रेडियस होता है। तो डायमीटर कितना है, 14, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, 14 डिवाइड बाई 2, यानी कि 7 सेंटीमीटर। अब देखो हमें सिलेंडर की हाइट की जरूरत पड़ेगी, तो मैंने मान लिया कि स्मॉल एच जो है ये सिलेंडर की हाइट है, तो मैंने लिखा height of cylinder is equal to small h. अब ये कैसे निकालेंगे, देखो जो टोटल हाइट है वो कितना है? थर्टीन। और टोटल हाइट कैसे आ रही है? ये रेडियस आर और ये क्या चीज़ है? एच। देखो ये एच है तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ से लेके यहाँ तक ये हाइट है। तो मतलब अगर आप हाइट में आर जोड़ो तो आपको थर्टीन मिलता है। मतलब अगर इस थर्टीन में से आप ये रेडियस माइनस कर दो तो आपको एच मिल जाएगा। तो एच की वैल्यू हो जाएगी थर्टीन, पूरी हाइट है उसमें से रेडियस माइनस कर दिया, रेडियस कितनी है? सेवन। तो थर्टीन में से सेवन माइनस किया, कितना बचा? सिक्स। तो हाइट ऑफ सिलेंडर आ गई सिक्स सेंटीमीटर। अब बात करते हैं total surface area of vessel. Vessel का Surface Area बोलो या फिर वेसल के लिए टोटल Surface Area, एक ही बात है, ठीक है। देखो वेसल का तो टोटल Surface Area निकलेगा, लेकिन देखो ये जो बर्तन बन रहा है इस डिजाइन का, हमें अंदर का टोटल एरिया निकालना है। अंदर का टोटल एरिया दो चीजों से मिलकर बनेगा, एक तो इसका कर्व Surface Area, मतलब जो ये सिलेंडर है इसका कर्व Surface Area, दूसरा क्या, नीचे जो ये हेमिस्फीयर लगा है इसका कर्व Surface Area, ठीक है। तो यानी कि सबसे पहले सिलेंडर का कर्व Surface Area लिख दो। सिलेंडर का कर्व Surface Area होता है two pi R H plus, फिर जो नीचे हेमिस्फीयर है इसका curve surface area two pi R square, मतलब दोनों का कर्व Surface Area मिलके जो वेसल है उसका टोटल Surface Area बना रहे हैं दोनों, ठीक है। तो यहाँ से क्या क्या चीज कॉमन आएगी, टू दोनों में है, पाई दोनों के पास है, रेडियस इसके पास है, इसके पास रेडियस का स्क्वायर है, तो एक आर तो दोनों के पास होगा, एच यहाँ बच गया, ठीक है, टू पाई आर कॉमन आया, एच अंदर बच गया, plus two pi R common आ चुका है, आर स्क्वायर में से एक आर बच जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पर आया टू, पाई की वैल्यू कितनी है twenty two by seven, radius की वैल्यू कितनी निकाली हमने सेवन, एच की वैल्यू कितनी निकाली हमने सिक्स, आर की वैल्यू वही सेवन। तो यहाँ से देखो सेवन से सेवन कट गया, टू इंटू ट्वेंटी टू कितना आया फोर्टी फोर इंटू अंदर सात और छः जोड़ोगे, छः और सात जोड़ोगे तो कितना आएगा तेरह, ठीक है। थर्टीन का टेबल आपको आता है तो सीधा पढ़ो, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू कैरी हुआ फाइव, ठीक है, फाइव कैरी हुआ है। फिर थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू और जो फाइव कैरी हुआ है जोड़ दो, फिफ्टी टू और फाइव फिफ्टी सेवन, तो यहाँ से फाइव सेवेंटी टू सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा ये जो वेसल है उसका Surface Area हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद आपको एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.